हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं इस्टडी फीट ओफ फिजिकल एजूकेशन चैनल दोस्तों यह इनोटोमी फिजियोलोजी का चेप्टर चल रहा है जिसमें से आज का टॉपिक है रखत परिशंचर तंत्र एंड इसे रिलेडेट मैं चार वीडियो अप्लेट कर चुकी हूं एंड सभी फिजिकल एजुकेशन एक्जाम्स के लिए सभी चीजें मोस्ट इंपॉर्ट हैं सभी एक्जाम्स के जो अभियर्ति हैं यहां पर प्रैक्टिस कर सकते हैं और जैसा कि आपका 18 अगस्त को जो उत्राखंड का एक्जाम है इसे पहले मैं पूरा कोशिस कर रही हू कि आपको टॉपिक पूरा कर दूँ फिर भी आप अपनी सेल्फ इस्टवी पर भी ध्यान देजिएगा और चलते हैं आज के कोशन के तरफ कोशन है मानोसरी का सबसे ब्यास्त अंग कौन सा है दोस्तों आप जानते हैं कि जीवन प्रयत ने कौन काम करता है तो सबसे ब्यास स्पेसियों की दिवारों से बना होता है तिन परतों से पहला बारी परत होता है एपी कार्डियम मत्र परत होता है मायो कार्डियम और अंद्रिक परत होता है एंडो कार्डियम तो जो एपी कार्डियम होता है वो पहले कार्डियम के तिन परतों से बना होता है जिसके बीच में सेरस नामक पदात भरा रहता है जो हिदे की बाहरी आधातों से रच्चा करता है और हिदे इसमंदर में सहाइता करता है скई अपर अपर्ट उन बाहरी राइट हो पिर फाइट हो गारेट हो दो स्बसक्ति है उसमें हीडे किस भाग को कर द्खारे करता है दो आुपर की दो कोश्टक तक में next 2 कोच्टक को की तक मिस दीवार होती कि विय। जिसमें सिर्च क estásis perfect, चाह्पिंद है और निली की दीवारे होती है, cela बाय से भाड़ी होती है जो हमारे जो ऱकर रखत को बंक्त है की तरफ हमारे अंगों की तरफ भेजता है महाध हमने इससे समस्त अंगों तक जाता है तो सबसे कठीं कार्य करना पड़ता है बायां वेड्रिकल को यानि कि बाया निलय को ठीक है राइटेशन हो जाएगा आफसन नमबर ये कोशन नमबर फोर है कि सिस्टोलिक और डास्टोलिक दबाओं के बीच के अंतर को क्या कहते हैं दोस्तों इन दोनों के बीच के अंतर को हम पल्स रेट कहते हैं सिस्टोलिक और डास्टोलिक के बीच के अंतर को पल्स रेट बोला जाता है जो हिरे की कार्यशमता को प्रदसित क होता है समाने नाड़ी दाब 30 से 50 mmHg के बीच होता है दोस्तों यहां पे जो कुस्टन नम्बर 4 है इसका राइट असर पॉल्स रेट नहीं दोस्तों पॉल्स स्प्रेसर होगा ठीक है दाइसितर्ष पॉल्स प्रेसर शिस्टोलिक दिच के अंतर को पॉल्स प्रेसर यहां दरखेगा कोसे नम्बर 5 है कोम ब्लर्ड बैंक की तरफ कारे करता है दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो हमारे अरत का निमार होता है जिसे सक्षाहिकें के ख्वडू की कहाल है, तो मेरा लगती क हम स्फाइल के धके हृती गाम् सिखेंया है, यह स्मिदन क कर साथ Map जो blood में होता है RBC में होता है license में नहीं पा जाता है इसलिए ओ जाकर के कहा मरता है पलीहा में इसलिए इसलिए spleen अनि पलीहा को blood bank का जाता है या blood का कभीस्तान भी कहा जाता है question number 6 है लाल रख्त कोशिकाउं का उतकवादन कहा होता है तो दोस्तों चोट लगता है, पर र dw yery को जमाने का लिए तुर घुराओं चोट लगने परक्त को जमाने का कारे कुष़ोर को लगने है મरा प्लेटलेर्स तो के दीजिसे थ्रोमोसाईट के है वज्यानिक भासामें, यालभली कू दीजिसे हाथ gyda ररक्त को जमाने में कारे करता है और कौन सा रक्ष्प को जमानी में कार करता है। जो हमारे पलाज्मा के अंदर पाय जाता है, प्रोटीन, अलबिमीन, ग्लोबिरूलीन, साथ है। यह लिदेन ग्रोटीन और राख्त़ जमानी में शहता करता हैं, फ्लेटरिस के साथ। जिसका निर्माड होता है प्रुथम भी निफाइब्रो नोजन का यक्रित में याद रखेगा नेक्स्त पोस्चन है को स्ट्रोट लगनेपर रख्त इस त्रव को रोकनी एवं रख्त जमनी में कौन सा तत्व सहायक होता है तो आप जानते हैं दोस्तो तो प्लेेट्लेस यहां पे राय ढेंसर हो जाएगा और प्लेट्लेस को अंधर रावसा में 뒷्रोम्बॉ-स क्लिका में लिए साथ-प्लेट्स वाधे दर और दर राय दीन्सर्व होता है कि जैसा दो आप तो अवायों की संपर्ख में आते ही जो हीपरीन होता है और रक्त को जमाने वाले पदार्त आप आपटी हो जाते हैं इसलिक है रत्या मुझाता है जब रख्त नहीं जमता है और कभी ऐसा होता है कि हीपरीन जो है अरुआजी के बीमारी होता है या किसी कारण बस कुछ संक्र इतना एक्टिव हो जाता है कि कटने के बाद भी वाहर उसका प्रभाग कम नहीं होता तो रक्त बहता रहता है रुपता ही नहीं है जिसे हमेफुलिया कहते हैं अन्वांसिक भीमारी कोशिर नमडर दस है निम्ण मेंसे रख्त को निम्न मेंसे रख्त से कौन संचायद होता है दोस्तों रख्ते में सोडियम क्लोराइद सोडियम बाइकरजियम आईरन एंड ग्लुकुष फैट यूरिय केसिट क्रियेतिटीन कोलेस्टल अमिनो यसिद ऑक्सिजन क्रमेंड एक्स मानों में समान ध्रकंडर कितना है हार्ट रेट की बात कर रहा है देशने राटे वहतर प्रतिमिनर रेंज कितना होता है् पर मिन्ट जो हार्टेट होता है दूसको 60-80 होता है किता होता है 60-80 है तो यहां पे उसके रेंज में आपका हो जाएगा 70-80 पर मिन्ट कोशन नमबर 13 है हमरा हिरे एक मिनत में कितनी बार धरकता है तो वही होगी कोशन जो है गुमा फिरा के पीछा है 72-75 पर मिन्ट कोशन नमबर 14 है मानों हिरे में एक मिनत में कितनी हॉट बिर्स होते हैं हॉटेट कितना बार धरकता है तो 72 बार कोसे नंबर 15 है मनुष्य के हिड़य को एक बार धड़कने में कितना समय लगता है तो दोस्तों 72 में अगर आप साथ पर गुड़ा करेंगे तो आपका आ जाएगा साथ में बातर का जो भाग देंगे तो 0.8 second आपका राइटे से हो जाएगा 0.8 second तो एक भी डिर के मनुष्य की हिड़य को एक बार धड़कने में कितना समय लगता है तो 0.8 second लगता है ठीक है कोशन नमबर 16 है स्वस्त मनुष्ट के हिरे के औसत गती प्रति मिनर्द कितनी होती है तो फिर सी वही कोशन पुछ दिया तो 72 से 70 से 80 बार होता है तो यहां पर आपका उप्रक्त में से कोई नहीं आपका राइडें सुरू हो जाएगा कोई नहीं दिया हुआ है कोशन नमबर 17 पुड़ हिरे इस्पंद जिसमें एक पट और एक अनुसित्लन होता है उसके अवधी कितनी होती है तो दोस्तों जो हमारा बाया निले जो हमारा निले होता है उसके कांट्रक्शन में यानि की 0.3 सेकेंड का समय लगता है और सिसलन में 0.5 सेकेंड का फुल मिला करके जो एक पुड़ हिरे एक धरकन में जो हिरे धरकने का जो समय होता है 0.8 सेकेंड लगता है कोशन नमबर 18 है एक रख्त की बूंद में कितने सेल्स होते हैं तो पाचास हजार यानि की पांच बिलियन मिलियन सेल्स होते हैं एक रख्त की बूंद में कोशन नमबर 19 है लाल रत कोड़ी काओं में कौन सा तत्त ओ ऑक्सिजन के वह रहता है तो दोस्तों आप जानते ही हैं वह होता है हमारा हीमोग्लोबीन तीक है हीमोग्लोबीन जो है ऑक्सिजन के परिवहन का काम करता है तो यह कहां पर पाजाता है लाल रत कोशिकाओं में और यह से रख्त असुद धमनियों में बहता है असुद रख्त सिराओं में बहता है लेकिन पलमोनी धमनी में असुद रख्त बहता है पलमोनी धमनी जो है असुद रख्त लेकर की जाता है फेपरों में आप फेपरों स बाहर हो जाता है तो फिर हिमोग्लोबीन जो है oxygen को ग्रहा करके ले जाता है हमारी को सिकाँ तो कोश्यजन नंबर 20 है तो रख्टका कारे है तो तो रख्टका क्या कारे है दोस्तों रख्टका जो है कार्य होता है आक्सीजन को अपूर्टिक करना एंब्रिधिक कारकों के ले जाना जितने भी पदार्थ है सब को कोशिकाओं तक कहचाना का काम होता है इन में से यह दोनों आपका राइड इंसर हो जाएगा आफसन नमबर सी कोशन नमबर 21 है धमानिया रखते ले जाती है तो किसको ले जाती है दोस्तों हिदे से हमारे सरीर के अंगों को सहिकाओं तक ले जाती है ठीक है हिदय से ठीक है अगर पूझेगा सिराय रख्त का ले जाती है हमारे अंगों से असुध रख्त को हिदय में ले जाती है और धमनिया का ले जाती है सुध रख्त को हिदय से हमारे अंगों तक कोंशन नमर 22 है सरी under onion का कार्य क्या होता है तो अधिजेश में बता ही हिरे से सुद्रक्त को अंगो तक कोचाता है तो धमनियों का कार्य क्या होता है हिरे से रक्त ले जाना कोशन नमर 23 है धमनि के अंदर पाए याद रखेगा धमणिवें डिधान सीरहLग, sirao में आसुधर्जर्कटता है though उसका निला निला ता याद रखिएगा, धमणिवें सुधर्कटता हे, लेकिन पर्मूनरी सीरहLगे की पुछाभिता है subject गर बाया निले स मत्य हैं असमेरत का मुझा। मत्यमों का है। क्राइ। कुर्चन 25 है, हैवी एक्सराइज करते समें रख्त का प्रवाह बढ़ता है तो जिसे आपके सरी के अंदर लानीमा एक आरख साइनिंग आता है तो जैसे कि हैवी क्सराइज करते समय इस रख्त की लगभग 15-20 प्रसेंट धारदार इस इसके प्रवाह प्रवाहि है जब कि हेवी एक्सराइज कर रहे हैं तो उस समय कुल रक्त परवा 80-85% हमारे इस्ट्रियेटर मुसल्स के गुड़ हो जाती है कुछ नमबर 26 है सिस्टोलिक ब्लड पेसर होता है तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं जो ब्लड पेसर होता है जो बाय निलय के द्वारा रक्त सरी की तरफ भेजा जाता है तो उस समय धमनियों पर जो दबाव पड़ता है उसी को हम ब्लड पेसर कहते हैं जब बाया निलय कंट्रक्ट होता है और उसमें जो रक्त सरी की तरफ भेजा जाता है महा धमनी में तो उसमें धमनियों पर जो दबाव पड़ता है उसे हम सिस्टोलिक ब्लड पेसर कहते हैं जिसका मान 120 होता है तो सिस्टोल निली चलर पारिक्त तो हुआ है की जो हमारी हिरे की मान स्वेशया है उसके द्वारा होता है राद रेक स्व Wenya Satya राड उल्ड लीगा को यह दो ब्लड पेसर और राद पेसर हैं तो यहां पी किस के द्वारा होता है तो जो यह हमारा ब्लट प्रेसर होता है 120-180 mmHg होता है यानिक सिस्टोलिक रखते दबाओ 120 mmHg और डाइस्टोलिक जो है रखते दबाओ 80 mmHg होता है हाइपर टेंशन या अनिकारों से रखते दबाओ अध्यधिक बढ़ जाने से हिरे और मस्तिस्ता गुर्दू को हानी पहुच सकता है कोसियन नमर 27 है वैंट्रिकल से प्रतिमिनट निस्काशी द्रत की आट्रा को क्या कहते है तो निरय से प्रतिमिनट द्र्क्ट हमारे सरीर के उंगों तक भिज़ा जाता है — पंप करता है प्रतिमिनट जो निलय वहता है वैंट्रिक Cath 라고 Connor क्या कहते हैं दोस्तों Närट्यान लेकिन याद रखेगा काडियर आउर्पूट को ग्याद करने का सुत्र होता है इस्ट्रोक वैल्यूम गुड़े हार्ट रेड इस्ट्रोक वैल्यूम का करता है जब बाया निले जो है या निले हिदय का एक धड़कन में इसे की बहतर बड़ हमारा हिदय दरखता है एक धड़कन में आपका फड़क जो है लुड़ करता है जैंनि का मान मान होता है इसका मान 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 का होता है गुड़े हार्ट रेड हार्ट कितना होता है एक मिज़टंब्स दोनों का उरगा करें तो've 504 mã आयेगा यानि 5.0,04 5.04 लिटर आपकर एक मिनट में हिद्य Grindr जो है स्ट्रोक वंब करता है और एक धळकंडłos निलियों को दाइण देवराнего टो ऑरहा स्ट्रोक वंब कहते हैं जिसका मान होता है इस इस प्रकार cardiac output ग्याद करने का सुत्र होता है stroke volume गुड़े heart rate, stroke volume 70 and heart rate 72 गुड़े 5040 ml याने की एक मिनट में हिदर जो है कितना रख्त पंप करता है 5040 ml याने की 5040 ml याने की 5040 ml याने की 5040 ml जीरो चार लीडर question number 28 है cardiac output ventricle द्वारा रख्त की मातरा बाहर निकालना है तो cardiac output क्या होता है एक मिनट में जो हमारा हिरे जितना रख्त पंप करता है सरीक तरफ उसी cardiac output करते हैं तो cardiac output क्या होता है एक मिनट में यहां पर एक मिनट में आ रख्त की मातरा को एक मिनट में हिदे की द्वारा पंप किये रख्त की मातरा को काडेक आउट्पूट कहते हैं जिसका सुत्र होता है इस ट्रोक वैलिम गुड़े हार्ट रेट तब इस ट्रोक वैलिम कितना होता है सतर हार्ट बहत्तर ति कितना हो जाता है पांच हजार चालीस एमल यानि कि पांध असमलोग जीरो चार लीटर एक एंसर हो जाएगा आप प्रती मिनट यानि प्रती यूनि द्रक्त की मात्रा को क्या कहते हैं तो क्या कहते हैं हिदेई आउट्पूट यानि कार्डियक आउट्पूट ठीक है कोस्टिन नमर एक तीस है कि इस ट्रोक आयदन था हिदेगति का उतपाद होता है भी जश्ट में बताएं कि इस ट्रोक वोश्य नम्र 32 है कि आयाम के दौरान जब हिदे गति 160 बीट प्रती मिनट हो और इस्टोक ब्यायाम के दौरान जब अग्सरसाइज कर रहे हैं उस दौरान जब आपका हाट एक सो साठ बीट प्रती मिनट और इस्टोक वोईल्यम ट अब भूस्टोक दौरा हो निट्ड जब की आप फोका सो ऑशार एमल प्रती मिनट आ जब की आप दौरान के किदम प्रती मिनट पूह recluch गांगा ग्सटोक दोफचित 710多 की में अग्सरसं हिछ मेंगा 5500 बीजाय कि उदिक को आपका 5914 लीटर question number 33 है एक धड़कन में हिदेद्वारा फेकेगे रक्त की मात्रा को क्या कहते है अब जश्ट मैं बतायी हूं कि एक धड़कन में तीक है उसको हम इस्ट्रोक कहते हैं ठीक है यहां फिर इस्ट्रोक वालिम राइट होगा अब एक मिजट में ही देद्वाया फिके के रख्त की मात्रा कहेगा तो काडियक आउर्पूट आई एक धड़कर में कहेगा तो इस्ट्रोक वैलिम कितना मान होता है इसका 70 एमल कोसे नमर 34 है रख्त किस वर्ग को तो किस रख्त वर्ग के बेकी को सर्वधादा कहते हैं तो दोसतो रख्त वर्ग ओं को सर्वधाता इनिवर्सल डॉनर कहते हैं यंगर positive and negativity याननिष पेक्टर की बात करेगा तो ओ निगेटी जो है आपका सर्वधाता होता है एद रखेगा अगर उस तरह से पूछेगा तो बचता है रख्तवर चार ग्रूप में बटा गया है A, A, B, O A, B, A, B, O ठीक है तो A, A को दे सकता है ठीक है A किसका किसका रख्त ले सकता है A वाले का और O वाले का B किसका ले सकता है B वाले का और O वाले का क्योंकि O सरुदाता है और जो A भी है सब का ले सकता है Q36 है कौन सा रख्त समुखू, यूनिवर्सल डॉनर है या या यह सरुदाता है तो O है, कौन सा है, O है Q37 है, ग्रूप A रख्त वाले वैक्टी को किस ग्रूप का रख्त दिया जा सकता है, तो A को A देगा और सरुदाता जो है O देगा, ठीक है Q38 है, रख्त क्या है, तो दोस्तो रख्त जो है, एक तरल सन्यूजिवू तक है, तरल सन्यूजिवू तक हमारा रख्त और रुधिया और लसी का दोनों आ जाते हैं उसके लब हमारा जो हर्डिया है एंड जो उपास्थी है एंड टेंडन लिगामेंट वाइट फाइबर एंड इस अभी चीजे जो है समीजी उत्तक के अंतरगत आते हैं कोश्य नमर 49 है एक वैस के रख्त की और सतमात्रा कितनी होती है तो दोस्तों पांच लिटर होती है पांच से छे लिटर यांग पांच लिटर आपका राइड इसरो हो जाएगा कोशिए C4 मेरो चालीस है एक मिली ली लीटर रग्त में प्लैट लेट्स की संच्छा कितनी होती है तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं एक के अमल रग्त में जो हमारा अरबिसी की संच्छा होती है पचास लाग होती है यानि पांस बिलियन आर जो स्वेटर तकड़ी कायं ह होती है 5000 से ग्यारहए अजार एमanka होती है और जो हमारा फ्लाइट लैट लॉती है एक लाक से पांच लाक परती है यहां पर एक लाक से पांच लांग यहां कोई नहीं आपお अजै का अगर मिनीमं को जाएंगा य अगर मीनिमंगा पूछे गाते हैगा जदे-जयाद जाते हैं किसमें ओस्तों तरोफिया श्रॉर्फोसाइट कषा तहीं विल्साइट जाता है तो याद करके हूझेगा विल्सु जाताए तु पिलिगी पलीकेuden जंग किसमें किनके अपर फिलिंग नहीं जीवन काल कितना होता है दोस्तों स्वेत रतकड़ीकाओं का जीवन काल जो है तीन से पांच दिन तक होता है या कुछ घंटों से लेकर कई दिनों तक होता है स्वेत रतकड़ीकाओं का जीवन काल तो यहां पहल दो से पांच तिन से पांच दोनों अपसर gör पिपी तो उस पर निरिफर करता है तो यहां पहल सक्ता है हैп कि कोसे नंबर 45 है Can we used bc का मुख्यकार क्या होता है दोस्तों डौ स्पी जो है वाइड प्लड से होता है उस नहीं को जवाड़ों बिसाड़ों से बचाता है तू सभी को संक्रमद से बचाता है संक्रमद के केलिए आप लणने के सकती देता है WBC, यह पर parody रिइद रहित में बिर रख़ता है इसमें WBC जो होता है दो प्रकार का होता है एक गृनुली चैड एक और गृनुलिुसाइड गोनि तो होता है और गृनुलिसाइड परंता है और अरृनुली यह उस्था में यह संख्या बढ़ जाता है यह संख्या बढ़ने पर इलर्जी की संख्या बढ़ने पार साभी में इलर्जी हो जाता है जैसे कि आस्थमा, योसिनोस्फिलिया, एंटेजन वव एंटिबोडिज प्रक्रिया के फरसरूत बने कड़ों का परेग्रहर करती है, और जो हमारा लिंफोसाइड होता है, वो सबसे बड़ी छोटी, सबसे छोटी जो लिंफोसाइड होता है, डबलो बीसी में, वो सबसे छो लिंफोसाइड वोता लिंफोसाइड मानने का काम करता है इसके बात ह Wald Dogman समय मों मों सॉत कर रहा है हैं तो उस से रच्छा क्रता है अन्रल सिर्फ इस प्रच्छा करता है उस इस बैक्टरिया को मार देता है और उस बैक्टरिया को मारें GO खेंगा तो खा लेता है तो यानि सफाई हो जाता है इस प्रकार जो है हमारे सदी की संक्रमर से खिलाब लड़ता है यानि संक्रमर के रोखपते युदक चमता परतां करता है सदी को जुआड़ी को पीसाड़ू से बचाने का काम करता है हमारा टब्लो बीसी 過去 46 है सवेट सबसे बड़ी कड़ी काव पीसे बताई होती मोनोसाइड ठीक है यू मिनन नर्रतं कड़ो का जीवन काल के कारता है अगरत भीसाध काने के लिक गाल मेंा सब्सक्रम नों से तो जो हमारा ट finishesल मैं इंसलिकर कांक रुठार को Su me और लोर्से मईश्य ओक्लवा सूंभा क्लिच तरुटी के अग्डिए कर्णा उतना बिलूभ एक सब्सक्रकान कहां पर फिए न Bunny तरम मीश्य यूटाप हाओ क्लिपेद रएंगे, बिड़ास । में कि sausage, èाई तायर ढी दो Untilल में मात source कि लाला तकडिकाओं का आयू मानू में कितनी होती है तो सो से 120 दिन यहां पर एंसर हो जाएगा जैसा कोस्चन और जैसा एंसर आपका तीक है next question है हीमोग्लोबीन है तो हीमोग्लोबीन क्या है दोस्तों हीमोग्लोबीन एक प्रकार का प्रोटीन है क्या है हीमोग्लोबीन क्या है एक प्रकार का प्रोटीन है हीमोग्लोबीन दो सब्दों से मिलकर बना है हीम प्लस ग्लोबीन हीम का मतलब होता है आयरन और ग्लोबीन का म इस समान बैक्ती में हिमोग्लूबन के औव्सत मात्रा कितनी होती है दोस्तों, फरंडरे ग्राम, हमारे इन यार्म жен रखती घ्रिजन इसका मुक्य कार्या से सज्जन होकर परिधान करना हैß यह भी याद रखेगा बेरे इंपोर्ण है कि हमारा प्रती ग्राम एक ग्राम हिमोग्लोबीन कितना अक्सिजन लेकर जाता है तो प्रती ग्राम या एक ग्राम हिमोग्लोबीन जो है 1.34 ml आक्सिजन को लेकर जाता है जो कुल रख्त आक्सिजन छमता को 70 गुना बढ़ा देता है जैसे कि आप जान सकते हैं कि इस प्रकार जो है 100 ml जो है 15 जो ग्राम हिमोग्रूबिन है वो 20 ml आक्सिजन को लेकर के जाएगा कोशन नमबर 20 है हिमोग्रूबिन का कारे है तो हिमोग्रूबिन का क्या कारे है दोस्तों इसका है आक्सिजन को आकरसित करना उसको ले जाना कोशन नमबर 23 है मानों सरीर में लाल रत कड़ों की मात्रा सरी के रुधिजारू का कितना परसिट होता है तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हमारा जो रत है उसको दो पार्ड में डिवाइड किया गया है प्लाजमा और रतकड़ी का ठीक है प्लाजमा जो द्रवी भाग होता है चिपचिपा पदाथ हलका पीला रंका साफेद कलर का अर दूतरा होता है blood sales याने की कठोर पदा А्थ जो प्लाजमा जो द्रवी भाग होता है उसमें अजमें का 25 परसिंट भाग होता है यूर pozरे और रुधी कड़िका का 88% होता है तो रुधिरारो का कितना पूछेगा तो 88% पुए रख्ट का तो 40% याद रखेगा क्वेस्टन नंबर 54 है कि समाने इस्थिती में हिदे से आने वाले रख्ट का कितना प्रतिसत यफित को प्रात होता है दोस्तों जैसा कि हम जानते है कि जो रख्ट होता है हिदे से हिदे से आने वाले रख्ट जो है नस् oneself कimme जाता है तो उसमें से 10% भाग तो जो महा ध्मनी होता है जैसे कि बाया निले से सुद्रक्त पंप करके सबसे पहले महा ध्मनी में जाता है अब महा धमनी की बिभीन साखाएं होती है उन साखाओं के दोरा समस्ष सरी में पहुचता है तो महा धमनी को एरोटा कहा जाता है एरोटा की प्रथम साखा जो होती है वो होती है आपका कुरोनरी धमनिया अब कुरोनरी धमनिया क्या करती है हमारे हिदय को रखत को आप उर्थी करती है हिदय की मांसपेसियों को रखत की आप उर्थी करती है उसके बाद आपका दूसरी साखा रिगलती है दाई और बाई केरोटि धमनिया जो हमारे सरी के सीर और गरदन के दोनों हिस्सों को खुन पहुचाती है तिसरा हिसा निकलता ह दाई और बाई सब क्लेवियन धमनिया जो कंदों और भुजाओं को रखत पहुचाती है उसके बाद एरोटा की कई साखाय आंतरिक अंगों को खुर पहुचाती है जिसमें उधर छेतर में इरोटा की दो सखाय बढ़ जाती है दाईयां बाई इलियक धमनी और फिमरल धमनी दाईयां बाईयां इलियक धमनी जो होती है वो 25 छेतर में इस्थित अंगों को रखत पहुचाती है फिर यही धमनियां आगे चलके टांगों तक जाती है जहां इसे फिमरल धमनी कहा जाता है तेक है और जो एक होता है कुरोनोरी साइनस जो एक सबस्ट हिदय खांच हिदय के उपरी चोड़े भाग को पिछले संक्वाकर भाग से प्रिधक करती है और हिदय उतक से रखत की जो आवापसी होती है वो मुक्तर कोरोनोरी साइनस के द्वरा होती है जो सीधे दाएं अलिंद में पहुचती है इस प्रकार आप समझ गए होंगे तो जो हमारे हिदय से आ हमारे हिदय के मसल्स को प्राप्त होता है 15 भाग हमारे मस्तिस को प्राप्त होता है और 25 यकृत को 20 प्रसेंट हमारे किरनी को 38 अन्य अंगों को हमारे सरी में सबसे ज्यादा काम करता है किरनी इसलिए किरनी को यानि सबसे ज्यादा काम करता है यकृत यानि लीवर दोस्तों 150 याणि यकृत को 10 त्रक्षेंट 75 परसेंट मस्तिस्ग को 20 किर्नी को Oğlum को अि यसे नमर पच्पन रप्न के अब्समा कर tapa ऊज्वा में ज़ल होता है दोस्तो इस प्लाज्मा में जो है 90% जल 8% प्रोटीन 0.9% नमक 0.1% कर्वनिक पदार्थ होते हैं तो दोस्तों यहाँ पर पाने की मातरा कितनी होती है रख्त प्लाजमा में 90% ठीक है रख्त जो है रख्त में प्लाजमा 45% 55% और ब्लड सेल्स जो है 45% प्लाजमा जो है हलके पिले रग का छारी द्रव होता है जो प्रोटीन के उपसेती के कारार रख्त और चिपचिपासा बना रहता है यह जो है पूसक तत्व, नमद, लुकोज, ता अमिनो एसीड को उतकों तक पहुचाता है और वहां से जो बेगार परदात होता है जैसे यूरिक एसीड, अमोनिया, लैक्टिक एसीड, सियोटू को बाहर निकलना कोसे नमबर 56 है प्लाज्मा में कितने परसेंट पानी होता है विजश्ट में बताए हूँ, 90 परसेंट पानी, 8 परसेंट प्रोटीन, प्रोटीन में कोंकों से प्रोटीन पाय जाते है प्लाज्मा में, अल्वूमीन, ग्लोबीलूइन, प्रोथमीन, फाइब्रोनोजन, जिस Q57, मनुस्य की समान प्रोधील यह रध का अधिकांस भाग होता है को अधिकांस भाग क्या होता है तो रध का अधिकांस भाग के कौन होता है प्लाज्मा रध को दो भाग में बटगεια है प्लाज्मा और डूर्सेल्स प्लाज्मा 55 परसेंट भाग वोता है द्रवी भाग और डूर्सेल्स जो होता है यह कष्णार भाग द्रवी भाग होता है ब्लड सेल्स जो होता है वो कठोर भाग होता है प्लाजमा जो दुरवी भाग होता है पुरी रख्ट का 55% भाग होता है और जो ब्लड सेल्स होता है कठोर भाग होता है यह रख्ट का 45% भाग होता है यहाँ पे खुन का तरल भाग कौन सा होता है दोस्तों तो यह हमारा राइ दोस्तों जैसे कि हम अधिक उचाई पर जैसे जाते हैं आग्सिजन का लेबल कम होता जाता है तीक है इसलिए अधिक उचाई पर आखिजन की मात्रा वाता दो कम होती है जिसे सरी में अधिक आखिजन की पूर्टी ही तुविदे को जादे काम करना पड़ता है फितर गती का आफसा नंबर भी कोशन नंबर साथ है हिदय गती का रुखना किन रोग्यों में आम बात है तो दोस्तों हिदय गती का रुखना जो है उच्छ रख्ट चाप वाले रोग्यों को जादे आम बात होता है हाई प्लड ट्रेसर वाले कोशन नंबर एक सठ है मनुस्ति के शरी में रक्त परिसंचर तंत्र के अंगुव में जिस अनुक्रम में प्रवाइद होता है उसमें आपको मिलाना है तो आपको तो पताईए दोस्तों बहेरी जी कोशन है सबसे पहले हमारा हिदय है ठीक है हिदय के बार हमारा महाधमनी महाधमनी के भाद धमनी फिर के सिका में जाता है तो वान टू थ्री फूर आपका राइडेसन हो जाएगा आपसा नंबर बी कोसे निम्र बार सथ है यहां पे आपको मिलान करना है जिसे ग्लुकोज हिमोख़़भी डायफ्राइन हीडे तो ग्लुकोज हो जाएगा दूस्तों यह हमारे रुधीर सरक्रा होता है एन हीमोगलूबिन क्या होता है यह लाल रत्कडिकाव में पाजाता है डायफ्रान क्या होता है यह स्वांस की पेशी होती है जो हमारे फेफ्रों के नीचे फेफ्रा जो है डायफ्रान पर इसित होता है एन हीदे क्या होता है यह हीदे ही होता है यहां किसके द्वार दोस्तों हिरे तीन मांथपेशियों से बना होता है एपिमाइसियम, मायोकार्डियम, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम तो जो हमारा हिरे होता है किससे गिरा होता है एपिकार्डियम से कोस्wright निम्ए जो है पेरिकाडियम के तिन पर्तों से बना होता है। इसके एपिकाडियम नहीं दिया है यहांपे पेरिकाडियम आपका रायरेंशल हो जा जाएगा। क्योस्तिर नूम्बर 64 है कि सरीर रच्ना एनिटॉमिकल भासा में हिरे के मानस्पेसियों को क्या कहते हैं तो सरीर रचना या एनिटॉमिकल भासा में दूस्तो हिरे मानस्पेसियों को मायो कौडेम कहा जाता है मायो कौडेम हिरे की दिवारों को निर्मित करने वाली पेसियां होती है कि इन पेशीयों की मुटाईई हिद्य में एक जी नहीं होती है। इस्की मुटाईए अधिक होती है और की एधिगान्ष लिया इसी भागने होती है। कोस्टिन о 65 फिदे की वार का मदे कोर्ट क्या होता है तो बाहरे कोर्ट,पिकाडियाम,मयो-काडियLee मदे कोड कोड को हम क्या खाहेंगे मयोकाडियम कवस्टिनबर 6-6 है कि बेसल मेटाबोलिक दर में वेक्टी दर की वेक्ती भिर्यता हो सकती है पर अन्तो हो भीक्टी की मात्रा पर निवर करती है। दोस्तों, बेसल मेटाबोलीकूइट यानि जो BMR होता है इस बात पर निवर करता है कि आप कितना कारे करते हैं। उसके एकॉर्डिक आपका डायट होगा आपका अहार होगा। रिल्यानों काम करते हैं तो उसके एकपीड़ी खाना खायेंगे, अपने डाइट व्ल्लान रहां अगर जादे कम करते हैं तो उसके एकपार्य। रहा है कि आपका जतिविदी कैसा है कि को स्वेट रुद्राडू का मुख्यकार क्या होता है तो मैं अच्छे समझा दिए वाइट ब्लड से बैक्ट्रिया से लड़ता है यानि जिवाडूं विशाडूं से हमको बचाता है और रुवाडूं यानि अटिजन पदार्थों को सब्सक्राइब नश्ट करके सरीष दूर्चा करता है को स्वेट निम्ट नमबर 68 है में इसे किस से आयू को पतिस्थापित कर अधितम HR यानि की MHR ज्यात किया जा सकता है मैसिम्म होर्टेट तो दोस्तों हम 220 में से आयू को खता देंगे तो हमारा मैसिम्म होर्टेट हो जा दोरान हमारा अधितम HR कितना होना चाहिए 175 है ठीक है को से नमबर 79 है हिदय के विशय में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है तो दोस्तों पढ़ते हैं सभी को आफ्सन को आफ्सन नमबर A है कि यह सीने में फेफ़डो और मध्य पढ़ के बीच केंद्री और नमन के अधिया को आफ्सन एक प्रसिचित खिलाई का वाजन पांसा से साड़ें 500 ग्राम होता है ठीक है समाने वजते हैं गलत हो गया से हो इयां एक पड़ द्वारा बाएन और दाए दो भागों विवाले क्या जाता है बात सही हां इस दाएं भाएंबों Touमट सही हैं से होुआ लिए में विए बाथ है तो उबर के दो प्रकुस्ट को हम कहते हैं नीचे के को खाते हैं याने यहां पर यहां पर बी भी सही है गलत क्या है डोस्तों केवल बी गलत है केवल बी आपका राइज देसरू हो जाएगा मानो हिदे का वजन कितना होता है मानो हिदे का वजन जो होता है 200-300 ग्राम होता है कितना होता है 200-300 ग्राम लेकिन जब एक एथलीट होगा प्रसिछित खिला रही होगा तो उसका वजन होगा 500-500 ग्राम हो जाता है बढ़कर के इसको एथलीट हिदे भी कहते है Q173 है प्रोड हीदे का वजन कितना होता है जेक वेस्ट का प्रोड हीदे का वजन होता है 2500-300 ग्राम होता है यहाँ पे रैटेसर हो जाएगा 260-300 ग्राम Q172 है दोस्तों पानी परस रहा है उसी का आवाज आ रहा है तो आप इरिटेट मत होईएगा सूरी इसके लिए मैं चया कर सकती हूं तो कॉसषरitis 72 ह है जिन भ्यक्तियों में रख्चछाप का में जी पह पता है उन्हें उत्चे रायस्ट चाप का मरीच कहा जाता है। जो कि आप जानेी हमारे हमारे हमा पलत पछा का सननी है। हन्हे हमारे हमारे है ब्लड पेसर के हमारे राइव से जाने है पीकल पंध कंध बहुति जाला हुआ हुष computer आपका राइड जरू होगा 140-90, 140-90 आपका हार्ट बीट ब्लट पेसर हो जाएगा तो आप जो है वो उच रखतचाप यानि हाई ब्लट पेसर के सिकार हो जाएगे, इस से कम रहेगा, 120 से कम आसी से कम तो लो ब्लट ट्रेसर के सिकार रहेगे, ठीक है, पॉस्चन नम्र चहोत है कि मानों का समान रखतचाप कितना होता है दोस्तों अभी जश्ट बताइए, 120-180 mmHg आपका राइड जरू हो जाएगा, कॉस्चन नम्र 75 है कि सिस्टोलिक दबाओं का दारा रेंज कितना होता है, तो सिस्टोलिक दबाओं का दारा 110-130 होगा, एंड डास्टोलिक का दारा जो है, वो 70-90 हो जाएगा, कॉस्चन नम्र 76 है, एक स्वस्त बेक्ती का समान रखतचाप कितना होता है, तो अभी जश्ट में बताई हूँ, 120-180 mmHg होता है, कॉस्चन नम्र 77 है, इस फीगनो मैनो मेडर किसका माप करता है, तो आप सबको पता है, रटे हुए है, रटचाप 89 है, वेंट्रिकल एक हिस्सा है, यानि निले, इसका हिस्सा है, तो हिदय का, आटियम वेंट्रिकल है, अलिंद निले, कॉस्चन नम्र 80 है, हिदय में कितने चेंबर होते हैं, दोस्तों, तो चार चेंबर होते हैं, चार खाने होते हैं, उपर के दो चेंबर को अलिंद, यान कि any name got I have conquered 들어온 कि दूटमर को हम अले नी यानि अार्डियम का आटे हैं और नीचे की दो जिमय को हम रिलै यानि की वेंपरिकल काते हैं को मिकthenos सब्सक्राइब है कि हे एक किस भाग थोट में ए Corporal रहता है अजिक और आ बाए निले के सुधररख्थ पंप करता है तो सफेप़े एरोटा में भेचता है इरोटा के महाध्वनी में शाखाए होती है उसके दौरा भीविन अंगों को भेजा जाता है तो यहां पर जो है बाए अहीदे किस भागा केमबर में एरोटा यानि कि महाध्वनी जूड़ा र बसे नमर चौरासी है बाए आर्टियम और बाए वेंट्रिकल के बीच वाल्व है यानि कि बाए निले अलिंद और बाय निले के बीच कुनसा जो है आपका कपाड होता है तो बाए कैस्पिट जिसे हम मिट्रल वाल्व कहते हैं दोस्तों यह दे बेच चार दरवाजे होते हैं दाय अलिंद डाए निले के बीच त्रarespace वाल्व छोग किसमें तीन दरवाजेह लगे होते हैं और बाया निल ए अनिली के बीच बायाई काषिम्ध करता हैं और एक होता हैं अदरचंद्राकाल वालप मेंद से एक होता है서 है परमॉंरी वालप जो दाइ अलिन जो दाय निले से जो असुद रख्त होता है वो पल्मोन्री वालव के रास्ते पल्मोन्री धमनी से फिपो में जाता है अब एक चोथा वालव होता है अपका एरोटिक वालव जहां से सुद रख्त जो है बाय निले से एरोटिक वालव के रास्ते महा धमनी में जाता है ठीक है Q85. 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 Q दच्ष्ड अलिंद और दच्ष्ड निलय के बीच कौन सा वालव होता है तो तो पताएं, ट्राइकाइसपीड वाल त्रीमुल वालवन ट्राइकाइसपीड वाल question number 87 है हिदय के किस भाग से रख्त सरीर के विभिन भागों के लिए प्रवाहित होता है तो वह होता है आपका बाएं निले से question number 88 है पुरी सरीर रख्त को पंप करने वाले हिदय के अंका नाम है तो वह होता है आपका left vertical यारी कि बाएं निले बाय निले ही आपको सुद्रक्त को समस्तरी में बbaby क्योंकि हिरे कि दाय भाग में असुद्रक्त बहुतता है और बाय भाग में सुद्रक्त बाय निले जो है सबसे ज़ीधा काम करता है जब यह contract होता है सुद्रक्त को किस अंग में रख्त ऑक्सिजन रहित होता है दोस्तों अहां पर होता है दिल याने की हिदय में ही होता है के धैय के दाएं भाग में आसुद्य रक्त बहता है दाएं अलिंद दाएं निले में वहां से पलमोनी धमणी दो होता है तो वह एरोटिक वाला जास्ते अधैक सरी में फेट दिया जाता है तो आक्सिजन रहीत होता है दिल में ठीक है अगर दोस्तों यहां पे अगर वेन रहेगा यानि सीजा रहेगा तो सीजा में आपका राइडेंस रहोगा लेकिन यहां पे सीजा नहीं दिया है कि दाहिने नीले से रखता है तो दाहिने नीले से रखता है तो दाहिने नीले से रखता है तो असुद रखता है तो असुद रखता है तो असुद रखता है दाहिने नीले से पल्मोनरी वार्व के दास्ते पल्मोनरी धमनी से होता हुआ फेपर में जाता है तो यहां पे अपने खेलों में अच्छे प्रदर्सन दिखाने तथा उपलब्धी प्राप्त करने के लिए कौन से खिलाड़ी बीटा ब्लाकर्स का प्रियूग करते हैं जिसे रक्त चाप में कमी आती है तथा एक अगता बढ़ती है तो इसको बीटा ब्लाकर्स ऐसा होता है कि आपके तरी दोस्तों एक संच्छण तंद्र से इंपॉर्ड़िट्स जो आपके शहांस में फूछा जा सकते हैं एक कोश्टन है दोस्तों एक कोश्चन आता है कि ब्रेडी काओडिया और टैकी काओडिया है तो जो हम अरांद कर रहे होते हैं तो उस दरान इस्टिती हमारे हार्टेट से सो प्रति मिनित हो सकता है, बर जब ब्लेडी-काडिया का होता है कि हिरे-घटी समाने से अ tying-देड खर भोला एक प्लंद हो सकता है, तो इक दिर if ब्लेडी-काडिया का होता है, तो ठ्रति मिनित सैस्टे क्माने की कभ़ Оп कि हो 20 के सी में तो यह था आज की सेशन का blood circulation related I hope की सभी कोशेज आपको समझ में आये होंगे अगे अपने दोस्तों तक भी वीडियो को सेयर कीजिएगा जिससे उन लोगों तक भी वीडियो पहुच सके तो मिलते हैं नेशन वीडियो प्रैक्टेक्स में तब तक के लिए चाहें